मूवी के स्टार्ट में हमल मोस्ट दस साल की छोटी सी प्यारी सी बच्ची को देखते हैं इस बच्ची का नाम सोफी था जो कि एक अजायलम में रहती थी क्योंकि उसके पैरंट्स की डेथ हो गई थी सोफी को नीद ना आने की बिमारी थी इसलिए वो पूरी रात जाकर गजारती थी और अजायलम में पिटती रहती थी क्योंकि उसे पूरी रात ही नीद नहीं आती थी और हर बच्चे की तरह उसका भी एक डर था के एक बाबाजी है जो रात के अंधेरे में आते हैं और बच्चों को उठा कर ले जाते हैं और फिर वो इन बच्चों को मार कर खा लेते हैं एक रात जब सब सो रहे होते हैं तब विंडो के पास से उसे बिल्ली की आवास सुनाई देती है अब क्योंकि उसे नहीं आ रही थी इसलिए उसे देखने के लिए बाहर जाती है वो जब बालकनी में होती है तो देखती है कि कुछ बिलियों ने डस्ट बिन को गिरा दिया है फिर सड़न वो देखती है कि बिल्डिंग के पीछे से एक जाइंट कहा डस्ट बिन को उठा कर उसकी जगह पर रख देता है इसके बाद बिल्डिंग के पीछी से एक काफी बड़ा जाइंट बाहिर आता है सोफी उस जाइंट को देख चुकी थी और वो भी सोफी को देख चुका था उसे देख कर वो डर जाती है और जल्ली से अपने विस्सर पर चली जाती है लेकिन वो जाइंट विंडो से हाथ अंदर डाल कर सोफी को उठा लेता है और उसे अपने साथ ले जाता है हम दिखते हैं कि ये जाइंट इंसानों के सामने नहीं आता था और जब उसके रास्ते में कोई इंसान आता था तो वो किसी ना किसी तरह खुद को छुपा लेता था और फिर सबकी नजरों से बचते हुए वहाँ से निकल जाता है फिर वो सोफी को भी अपने साथ लेकर एक दूसरी दुनिया में आ जाता है और ये दुनिया थी जाइंट्स की दुनिया यानि यहाँ पर सिर्फ जाइंट्स रहते थे सोफी देखती है कि यह तो एक काफी बड़ा घर है और वहाँ की हर एक चीज जाइंट्स की तरह ही बड़ी थी सोफी वहां से भागने की कोशिश करती है जिस पर वो जाइट कहता है कि यहां से भागने का कोई भी रास्ता नहीं है इसलिए तुम यहां से कहीं भी नहीं जा सकती यह सुनकर वो डर जाती है वो नाटिस करती है कि यह एक बुड़ा जाइट है वो जाइट सोफी को एक पैन पर लग देता है और बोलता है कि मुझे बहुत भूक लग रही है मुझे इतनी भूक लग रही है कि मुझे वो कंट्रोल ही नहीं हो रही है सोफी समझ रही थी कि ये जाइट मुझे हिकाने वाला है वो वहाँ पर और भी जाइंट्स की हसने की आवाजों को नौटिस करती है इसलिए वो उस बुड़े जाइंट्स से पुछती है कि क्या यहाँ पर और भी जाइंट्स है जिस पर वो बुड़ा जाइंट्स कहता है कि जी हाँ यहाँ यहाँ पर और भी जाइंट्स है और वो सारे जाइंट्स कैनेबल है यानि वो इंसानों को कच्चा ही का लेते हैं क्योंकि उन्हीं किसी भी इंसान पर तरस नहीं आता और जो भी उनकी हाथ लग जाता है वो उस इंसान को निगल जाते हैं ये सुनकर सोफी और ज्यादा डर जाती है इसलिए वो बुड़े जा वो इंसानों को खाना नहीं चाता और इससे ये बात जाहिर होती है कि वो एक अच्छा और रहम दिल जाइंट है वो उस बुड़े जाइंट से बुछती है कि अगर आप इंसानों को नहीं खाते तो फिर आप मुझे यहाँ पर क्यों लेकर आए हैं जिस पर वो बुड़ा जाइंट कहता है क्योंकि तुमने मुझे देख चुलिया था और तुम मेरे बारे में वहां पर किसी को बता देती जिससे मेरी जान खत्रे में पढ़ सकती थी जिससे इंसानों को हमारा पता चल जाता और वो यहाँ पर आजाते और बागे जाइंट्स को भीमार डालते और की वज़ा है कि मुझे तुम्हें यहाँ पर लाना पड़ा और अब तुम अपने सारी जिन्द की यहाँ पर मेरे साथ ही घुजारोगी जिस पर सोफी कहती है कि नहीं मैं तो यहाँ से भाग जाऊंगी जिस पर वो बुड़ा जाइंट कहता है कि नहीं तुम यहाँ से निकलन कि गलते भी मत करना वरना बाहिर बैठे जाइंट्स को तुम पर तरस नहीं आएगा ये कहकर वो बुड़ा जाइंट सोफी को एक बोट पर रख देता है और उसे कहता है कि तुम थोड़ी देर रेस्ट कर लो लेकिन सोफी को तो नेंदी नहीं आती थी फिर वो दिखती है कि जाइंट अपने बैक से बड़ी बड़ी बॉटल्स निकाल रहा है उन बॉटल्स में कोई चीज थी जो चमक रही थी फिर वो उस जाइंट से पूछती है कि इन बॉटल्स में क्या है जिस पर वो जाइंट कहता है कि इसमें ड्रीम्स है यानी खुआब जिस वर वो कहती है फिर तो ये मेरे किसी काम के नहीं है क्योंकि मुझे तो ड्रीम्स आते ही नहीं है और मुझे ड्रीम्स आएंगे भी कैसे क्योंकि मुझे तो नेंदी नहीं आती फिर ये जाइंट वोवली बुक पढ़ने लगता है जो सोफी के पास थी इस बुक में बहुत सारी कहानिया लिखी हुई थी बुड़ा जाइंट उन कहानियों को पढ़ने लगता है जिस पर सोफी को नेंदा जाती है इसके बाद वो बुड़ा जाइंट एक बाटल लेता है और उसमें से एक ड्रीम बाहर निकालता है इतने ही दिर में सोफी की आँख खुल जाती है और वो देखती है कि वो बुड़ा जाइंट अभी सो रहा है इसलिए वो मौके का फाइदा उठा कर उस घर से बाहर निकल जाती है और वहां से भागने की कोशिश करती है लेकिन तबी उसे एक काफी बड़ा जाइंट पकड़ लेता है और ये सर्च में उस बुड़े जाइंट की निस्बत काफी बड़ा जाइंट था सोफी उस जाइट को कहती है कि प्लीज मुझे यहां से जाने दो लेकिन वो जाइट सोफी की एक नहीं सुनता और वो उसी निगल जाता है इसकी फॉरण बाद सोफी की आँख खुल जाती है इसका मतलब ये था कि सोफी एक ड्रीम देख रही थी जागने के बाद वो उस बुड़े जाइट से बुछती है कि मुझे पता है ये आपने किया है ना क्यूंकि ना तो मुझे नींद आती है और ना ही मुझे ड्रीम जाते है लेकिन आपने ये जो मुझे ड्रीम दिखाया है ये तो बो ट्राउना था जिस पर वो जाइंट कहता है कि मुझे ऐसा करना पड़ा और मैंने ऐसा इसलिए किया है ताकि मैं तुम्हें ये बता सकूं कि बाहर तुम्हारे लिए कितना खत्रा है इसी वज़े से तुम्हारे लिए बैटर होगा कि तुम यहीं पर ही रहो बुड़ा जाइट सोफी को समझाता है कि यहाँ पर जो जाइट सेना वो मुझ से साइज में काफी बड़े हैं और मैं तो उन जाइट से की सामने कुछ भी नहीं हूँ क्यूंकि मैं चोटा सा जाइट हो और बुड़ा भी हूँ अभी वो लोग बाते कर ही रही थी कि तभी वहाँ पर एक काफी बड़ा जाइंट अंदर आ जाता है और वाकी ही ये उस बुड़े जाइंट की निस्बत काफी बड़ा था वो जाइंट आते ही बुड़े जाइंट से पुछता है कि बताओ तुम किस से बात कर रहे थे बोने अब यहाँ पर सारे जाइंट बुड़े जाइंट को बोना कहती थे क्योंकि वो साइज में सबसे ही चोटा था बुड़ा जाइंट जवाब देता है कि नहीं तो मैं तो किसी से बात नहीं कर रहा था इसी दुरान सोफी भी कहीं पर छुप जाती है इस बड़े जाइंट के हाथ पर चोट लगी थी इसलिए वो पट्टी करवाने के लिए बुड़े जाइंट के पास आया था अब क्योंकि वो जाइंट कहने बलता इसी वज़े से उसे उस घर में से इनसान की खुश्बू आती है इसलिए वो वहाँ पर पड़ी हर एक चीज को देखने लगता है तब ही सोफी उस सबजी के अंदर चली जाती है जब वो बुड़ा जाइंट खाता था और जब वो जाइंट उस सबजी को स्मेल करता है तो उसे उसमें से इनसान की खुश्बू आती है आज से पहले इस जाइंट ने कभी भी ये सबजी नहीं खाई थी लेकिन आज उसे इस वेज़ेटेबल में से अच्छी खुश्बू आ रही थी इनसान की खुश्बू आ रही थी क्योंकि उसमें सोफी जो थी इसलिए वो जाइंट उसे खाने लगता है ये देखकर वो बुड़ा जाइंट कहता है कि रुको तुम ये नहीं खा सकते क्या तुम भूल गई हो कि तुम वेज़ेबल्स नहीं खाते जिस पर वो जाइंट कहता है कि हाम मैं ये बात कैसे बूल गया कि मैं तो सबजियां खाता ही नहीं हूँ इसलिए वो सबजी को फैंक देता है और सोफी की जान बच जाती है इसकी बाद वो जाइंट वहां से चला जाता है फिर सोफी उसे काफी कहते है कि मुझे भी अपने साथ लेकर जाए लेकिन वो उसे अपने साथ नहीं ले जाना चाता था क्योंकि बाहर जो जाइंट सो रहे थे अगर वो जा गए उन्होंने सोफी को देख लिया तो बहुत बुरा होगा इसी वज़े से वो किसी भी किसन का रिस्क नहीं लेना चाता था लेकिन सोफी उसे काफी इंजिस्ट करती है इसलिए वो उसे अपने साथ ले जाने के लिए एगरी हो जाता है जब वो बाहर आते हैं तो देखते हैं कि वो सारे जाइंट्स गहरी नेंसो रहे हैं इसलिए ये दोनों उनके बीच से ही गुजरना चाते थे लेकिन इतने ही देर में उन सारे जाइंट्स की आँख खुल जाती है और वो बुड़े जाइंट्स को परेशान करने लग जाते हैं कि बोने तुम कहां पर जा रहे हो जिस पर वो कहता है कि मैं तो अपने काम पर जा रहा हूँ जिस पर वो जाइंट्स कहते हैं कि हम नहीं चाहते हैं कि तुम यहां से निकल कर बाहर जाओ इनसानों की दुनिया में जाओ क्योंकि अगर इन्सानों को हमारे बारे में पता चल गया तो हमारी जान खत्रे में पढ़ जाएगी वो सारे जाइंट्स बुड़े जाइंट को बहुत ज्यादा तंग करते हैं और तबी मौके का फाइदा उठा कर सोफी एक गारे में छुप जाती है लेकिन तबी बुड़ा जाइंट आस्मान की तरफ इशारा करके कहता है कि वो देखो सब देखते हैं कि आस्मान पर बादल बने हैं और बारिश होने वाली है असल में उन सारे जाइंट्स को पानी से डर लगता था क्योंकि उन्हें वाटर फोबिया था और तबी वहाँ पर बारिश होने लगती है और वो सारे जाइंट्स जाकर छुप जाते हैं तब मौके का फाइदा उठा कर वो दोनों यानी बुड़ा जाइंट और सोफी वहाँ से चले जाते हैं वो लोग माउंटेंस पर चड़ने लगते हैं चलते चलते वो बादलों से भी काफी आगे निकल जाते हैं सोफी कहते है कि यहाँ से तो देखने में ये स्टार्स बहुत ही प्यारे लग रहे हैं बुड़ा जाइंट कहता है कि मैं तो इनका म्यूजिक भी सुन सकता हूँ वो बताता है कि मैं एवन दुनिया की हर चीज की आवाज ही सुन सकता हूँ मैं च्यून्टियों की आवाज सुन सकता हूँ केड़े मकोडों की आवाज सुन सकता हूँ एवन मैं ट्रीज की कहानिया में सुन सकता हूँ मेरे कान इतनी तेज हैं कि दुनिया की हर आवास को भी सुन सकते हैं ये सुनकर सोफी कहती है कि मुझे तो यकिन नहीं आरा आपकी बातों पर बुड़ा जाइंट कहता है कि यही सच है बेटा तुम्हें मानना होगा इसके बाद वो लोग एक लेक के पास पहुँचाते हैं जिसके पास एक काफी बड़ा और खुब्सूरट रे था बुड़ा जाइंट पानी में कूथ जाता है और उनके साह सुफी भी कूथ जाती है दोनों फिर लेक के दूसरे किनारे पर पहुँचाते हैं और ये होती है ड्रीमस की दुनिया क्योंकि ड्रीमस उस ट्रीस से यहाँ पर कत्रों की तरहा गिरते हैं और बुडा जाइंट इने पकड़ने के लिए ही यहाँ पर आता है फिर पूर दोनों मिलकर बहुत सारे ड्रीमस पकड़ लेते हैं इन खुआबों में अच्छे और बुरे दोनों ड्रीम्स ही थे इन ड्रीम्स को पकड़ कर फिर ये लोग वापिस जाने लगते हैं ये दोनों अब एक दूसरे के काफी अच्छे फ्रेंड बन गए थे और एक दूसरे के साथ काफी खुश थे बुड़ा जाइंट उसे अपनी दुख भरी कहाने भी सुनाता है कि यहाँ पर सारे जाइंट्स मुझे बोना कहते हैं लिकिन फिर वो एक बात सोचकर खुश हो जाता है कि मुझे यहाँ पर कोई ऐसा भी मिला था जो मुझे बिग फ्रेंडली जाइंट कहता था यह सुनकर सोफी कहती है तो आज से मैं भी आपको बिग फ्रेंडली जाइंट यानि बी फजी ही कहूंगी ड्रीम्स पकरने की बाद यह लोग सिटी में घूमते पिरते हैं जहाँ पर बच्चे अपने अपने घरों में सो रहे होते हैं और बिग फ्रेंडली जाइंट यानि बी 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 फ्रे इस दुनिया के इतने ही मेरी है यानि जब से ही दुनिया बनी थी तब से ही जायंट्स भी बन गए थे लेकिन ये इस दुनिया में ही इंसानों से चुपकर रहते हैं दिवारों के पीछे फिर वो दोनों वापिस जाने लगते हैं सोफी अचानक पूछती है कि मेरा ब्लैंकेट कहाँ पर है असल में सोफी का ब्लैंकेट जाइंट्स की दुनिया में ही रह गया था और इस बात की वज़े सी बीएफजी परेशान हो जाते हैं इसलिए वो सोफी को कहते हैं कि अब मैं तुम्हें अपने साथ नहीं ले जा सकता क्योंकि अब तक उन जाइंट्स को पता चल गया होगा कि मेरे साथ कोई इनसान भी है और यहाँ पर बीएफजी सोफी को एक बात बताता है कि बहुत सालों पहले मुझे एक बच्चा मिला था और वो भी इतना ही प्यारा और इनसेंट था जितनी के तुम हो और तुम्हारी तरह उसने भी मुझे देख लिया था इसी वज़े से मैं उस बच्चे को भी जाइंट्स की दुनिया में ले गया और उसी बच्चे ने मुझे पढ़ना सिखाया और ये जो जैकिट तुमने पहन रखी है ये मेरे उसी मासूम छोटे से फ्रेंड की है लेकिन इससे पहले कि मैं उस बच्चे को उसकी दुनिया में वापिस लेकर आता काफी देर हो जुकी थी और मैं बिल्कल ये नहीं चाता कि जो उस बच्चे के साथ हुआ है मेरे उस दोस्त के साथ हुआ है वो तुम्हारे साथ भी हो क्योंकि तुम भी तो मेरी एक दोस्त ही हो ना इसे लिए वह सौफी को वहीं पर छोड़ कर वहां से जाने का फैसला करता है हलانके सोफी उन्हें काफी मना करती है यहां रुकने पर और उसके साथ चलने के जिद करती है लेकिन वो जाइट इस बार उसकी बात नहीं मानता तब BFG उसे अजाइला में छोड़ कर वहां से जाने लगता है अब क्योंके सोफी वहां पर रुकना नहीं चाहती थी इसलिए वो बाल कनी से कुद जाती है क्योंके उसे पता था कि BFG उसे बचा लेंगे और होता भी ऐसा है BFG उसे बचा लेता है और इसलिए ना चाहते हुए भी उसे सोफी की बात माननी पड़ती है इसी वज़े से वो उसे जाइंट्स की दुनिया में दुबारा से ले आता है जहां पर बाकी जाइंट्स पहले ही उन लोगों के लिए वेट कर रहे थी क्योंके सारे जाइंट्स जान चुके थे कि बुड़े जाइंट के पास कोई इनसान है इसलिए सारे जाइंट्स अब जानना चाहते थे कि वो इनसान कौन है, कहां पर है इसलिए वो ब्लैंकिट की खुश्बू की मदद से BFG के घर को चेक करते हैं और सारे समान की तोड़ फोड़ कर देते हैं लेकिन BFG उस ब्लैंकिट को जला देता है जिसमें सोफी की खुश्बू थी फिर वो उन सारे जाइंट्स को अपने घर से जाने के लिए बोलता है सोफी वहां दिवार पर लगी एक पिचर को देखती है जो कि प्रिंसिस की पिचर थी उस पिचर को देखकर सोफी को एक आइडिया आता है और वो BFG को कहते है कि आप प्रिंसिस के लिए एक ड्रीम बनाएं और उस ड्रीम में अब ये बताना कि जाइंट्स की एक दुनिया पाई जाती है इसी दुनिया में और वो सारे जाइंट्स इतने खतरनाक हैं कि बच्चों को मार कर खा लेते हैं और इसी ड्रीम में आप हम दोनों को भी शामिल कर लेना ताकि जब हम प्रिंसिस के सामने जाएं तो वो हमें पहचान लें ये सुनकर BFG ऐसा ही करता है और वो जाइंट्स की दुनिया में रहने वाले सारे जाइंट्स का एक ड्रीम बनाता है और वो उस ड्रीम में खुद को और सोफी को भी डाल देता है और साथ साथ वो सिटी की बहुत सारे मिसिंग बच्चों को भी डाल देता है फिर वो इस ड्रीम को लेकर प्रिंसिस के घर के पास चले जाते हैं और ये प्रिंसिस की नीद में वो ड्रीम डाल देते हैं और प्रिंसिस वो सब कुछ देख लेती है जो ये प्रिंसिस को दिखाना चाते थे प्रिंसिस के जब आँख खुलती है तो वो बहुत ज़्यदा डरी हुई होती है क्योंकि ये एक ड्राउना ड्रीम था क्योंकि जाइंट्स बच्चों को खा रहे थे प्रिंसिस इस ड्रीम के बारे में अपने किया टेकर को भी बताती है जिस पर वो किया टेकर कहती है कि आफिकर मत कीजिए ये आपका सिर्फिक ड्राउना ड्रीम था लेकिन जब वो न्यूस पेपर पढ़ती है तो कहती है कि ये तो बहुत अजीब बात हो गई क्योंकि कल राद बहुत सारे बच्चे मिसिंग हो गए थे अपने अपने घरों से और ये सिम वैसा ही हुआ है जैसा आपने ड्रीम देखा है तब ही प्रिंसिस कहती है कि परदे हटाओ और परदे हटाते ही विंडो पर सोफी खड़ी हुई थी असल में ये चीज़ भी उन्होंने ड्रीम में डाल दी थी और उसमें बी एफजी को भी डाल दिया था अच्छा यहां पर जाइंट्स की ना एक फणी बात भी थी कि वो किसी भी वर्ट को ठीक से नहीं बोलते थे इसलिए वो महराने को मरजानी कहता था बी एफजी इनसान को इनसांट कहता था और ऐसे ही उल्टे सिदे लफ़ बोलते थे इसकी बात प्रिंसिस उनका अच्छे से वेलकम करती है और उन्हें एक काफी अच्छी दावत देती है पिर ये लोग सारी बात प्रिंसिस को बता देते हैं कि जाइंट्स की दुनिया में नो बड़े बड़े जाइंट्स ऐसे हैं जो इनसानों और बचें को पकड़ कर खा लेते हैं इसलिए प्रिंसिस उनकी हल्प करने के लिए तैयार हो जाते है और अपनी एक पूरी आर्मे तैयार कर लेती है जोके BFG की मदद से अपने हलिकॉप्टर्स में बैट कर जाइंट्स की दुनिया के लिए निकल जाते हैं अब इन्होंने यहां पर एक प्रॉपर प्लैन बनाया हुआ था इसलिए वो प्लैन के मताबिक एक जगा पर रुख जाते हैं क्योंकि यह पूरी तैयारी के साथ उन पर अटैक करने के लिए आये थे प्लैन ये था कि BFG एक ड्रीम बनाएंगे और उस ड्रीम में BFG इन जाइंट्स के लिए शर्मिंदगी और बच्तावा डालेंगे उनके बुरे कामों के लिए जो उन्होंने किये थे और BFG ऐसा ड्रीम बना भी लेता है लेकिन जैसे ही BFG ड्रीम को उन जाइंट्स में डालने के लिए जाता है तब उन्हें याद आता है कि ड्रीम डालने वाली चीज़ तो मैं प्रिंसिस की महल में ही चोड़ाया हूँ और उस चीज़ की बगएर ऐसा करना रिस्की था क्योंकि उन जाइंट्स के पास जाना था लेकिन सोफी की मत करकी उस ड्रीम वाले जार को उस जगा पर लेकर चले जाती है जहां पर वो जाइंट्स सो रहे थे लेकिन इससे पहले कि सोफी उस जार को तोड़ पाती उन जाइंट्स का लेडर उठ जाता है और वो जैसे ही सोफी को पकड़ने वाला होता है सोफी उस जार को तोड़ देती है और ये ड्रीम उन जाइंट्स की नियंद में चला जाता है जो भी सो रहे थे और जब वो जाइंट्स जाकते हैं तो उने अपने बुरे काम पर शर्मिंदगी होती है लेकिन जो जाइंट्स का लेडर था वो तो जाक रहा था इसलिए उसे कोई भी पच्टावा और शर्मिंदगी नहीं होती और इसलिए वो सोफी पर अटैक कर देता है लेकिन तब ही बीएफजी उस जाइंट के सामने आ जाते हैं अब क्योंकि बीएफजी बहुत चोटे थे इसलिए वो जाइंट उन्हें अपने हाथ में उठा लेता है लेकिन जैसे ही वो बीएफजी को मारने लगता है प्रिंसिस की पूरी आर्मी हेलिकॉप्टर के साथ वहाँ पर आ जाती है और वो लोग सारे जाइंट को पकड़ कर अपने साथ ले जाते हैं और उन्हें समंदर के बीच में एक आईलाइंट पर छोड़ दिया जाता है अब क्योंके इनकी चारों दरफ पानी था और ये तो पानी से डरते थे इसलिए वो वहाँ से बाग नहीं सकते थे और इसलिए अभी हमेशा के लिए यहाँ पर फ़स गए हैं प्रिंसिस उन जाइंट के लिए वहाँ पर सबजी की बीच भी फैंक देती है ताकि ये जाइंट्स उन बीचों की मदद से वहाँ पर सबजी हुआएं और सारे जिन्दगी ये वो सबजी ही खाएं अब क्योंके उन जाइंट्स को ये सबजी पसंद नहीं थी लेकिन अब ना चाते हुए भी उन्हें ये सबजी ही खाने परनी थी और पूरी जिन्दगी इसी आईलैंड पर रहकर ये सबजी ही खानी है इसके बाद हम सोफी को देखते हैं जो बजाइला में नहीं रहती बलके प्रिंसिस के महल में रहती है और यहां पर सोफी बहुत खुश होती है और वो जब चाहे बीफ जी से बात भी कर सकती है क्योंके बीफ जी ने बताया था कि वो इस दुनिया की सारी आवाजें सुन सकते हैं दूसरी दरफ बीफ जी जो किप जाइट्स की दुनिया में बिलकुल अकेले रह गए हैं जिन्होंने जाइट्स की दुनिया में उस सबजी के इलावा और भी बहुत सारी वजेटेबल्स उगा ली हैं और वो भी अपनी लाइफ में बहुत खुश है सोफी हर सुबह जाकर विंडो पर आती है और बीफ जी को गुड मॉर्निंग कहती है जिससे भी एफ जी सून लेते हैं और उसका जवाब देते हैं और ये प्यारी सी मुवी यही पर एंट हो जाती है थेंक्यू फर वाचिंग